Hey everyone, welcome to our channel. तो आप सभी को तो पता ही है कि सभी Electric व्हीकल्स में जो fame 2 subsidy है वो रिड्यूस हो चुका है एंड इसका लागू भी हो जाएगा फर्स्ट ऑफ जून से। तो ये कितना परसेंटेज घटेगा या फिर कैसे सभी व्हीकल्स में लागू होगा, तो उसका रिलेटेड जो वीडियो है वो हमने ऑलरेडी बना लिया है एंड उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये वीडियो खत्म होने के बाद आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम में अगर आप कोई Electric vehicle खरीदना चाहते हैं तो ऑब्वियसली वो थोड़ा सा तो महंगा आपको पड़ेगा ही। तो आप जब ये खरीदने जाएंगे तब कौन-कौन सी पॉइंट आपको दिमाग में रखना है या फिर उस शोरूम में जाके आपको क्या-क्या क्वेश्चंस पूछना है ताकि आपका कोई लॉस ना हो, तो वो ही आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं।
हम्म।
तो I think अगर आप लोग इस पॉइंट ऑफ टाइम में खरीदने वाले हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। तो इस वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहिएगा।
तो फर्स्ट जो पॉइंट है वो है Road Tax And Registration के ऊपर। तो Road Tax And Registration बहुत सारे स्टेट्स में अभी फ्री है। फॉर एग्जांपल वेस्ट बंगाल में Road Tax And Registration free है 2024 अप्रैल तक। तो ऑब्वियसली आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए, गूगल कर लीजिए कि आपके स्टेट में ये Road Tax And Registration free है कि नहीं। तो अगर ऐसा है तो आप Dealer को बोलिए कि Road Tax Registration तो नहीं है, तो उसको छोड़ के क्या ऑन रोड प्राइस है वो बताने के लिए। मैं आप लोगों को ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली आप ज़्यादा पैसा तो देना नहीं चाहेंगे, तो क्या कोई Dealer कैसा है ये तो हमें पता नहीं है, किसी को भी पता नहीं है। तो आप थोड़ा सा जानकारी लेके जाइए एंड डिसीव होने से बचिए।
नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है fame 2 subsidy को लेके। तो आप सभी को पता है कि fame 2 subsidy घट चुका है ऑब्वियसली, लेकिन अभी जो नया मॉडल्स किसी किसी कंपनीज रिलीज कर रहे हैं वहां पे fame 2 subsidy दे भी नहीं रहे हैं, मतलब सरकार दे नहीं रहे हैं fame 2 subsidy. ऐसा भी किसी कंपनी है जहाँ पे पुराने गाड़ी में तो fame 2 subsidy अभी भी है लेकिन नया में नहीं है। जैसे कि एम्पेयर का मैग्नस हो गया, तो मैग्नस में आपको fame 2 subsidy मतलब रिड्यूस्ड fame 2 subsidy मिल जाएगा, लेकिन जो प्राइमस नया गाड़ी है उसमें आपको fame 2 subsidy नहीं मिलेगा। ऐसा शायद गवर्नमेंट से रूल हो गया है कि जो नया गाड़ी है उसमें fame 2 subsidy अभी लागू नहीं होगा। तो हाँ, तो इसका मतलब देखिए, पहले जो हमारा एक माइंडसेट था कि जो जिस गाड़ी में fame 2 subsidy नहीं है उसका मतलब है कि उस गाड़ी का कोई भी पार्ट्स किसी दूसरे कंट्री से मंगाया गया है। लेकिन अभी अगर ऐसे ही माइंडसेट लेके चलेंगे तो शायद ये गलत हो जाएगा।
प्रॉब्लमेटिक, हाँ।
हाँ, क्योंकि बहुत सारा कंपनी ऐसा है कि बहुत अच्छा गाड़ी बनाते हैं लेकिन fame 2 subsidy उसमें अभी नहीं मिलेगा।
तो आप पहले Test Ride लेके देखिए एंड उसके बारे में और भी जानकारी लीजिए। तो क्या-क्या आप जानकारी लेंगे वो हम बाद में और भी बताएंगे, तो इस वीडियो के साथ बने रहिए।
तो जैसे कि शायंतिका ने बोला कि fame 2 को छोड़ के भी बहुत सारा पैरामीटर्स हैं, तो उनमें से एक है कि Build Quality या फिर बटन Quality, दोनों ही Build Quality and button Quality. तो मैं ये बताना चाहता हूँ हमारी एक्सपीरियंस से, मतलब बटन Quality देख के पता चलता है कि कोई गाड़ी का Build, Build Quality कैसा है। अच्छा, अगर उस गाड़ी की ब-, Build Quality अच्छा है तो बटन Quality भी अच्छा होता है। तो एनीवे, तो आप देखिए कि उसका बटन Quality, उसका, उसका बटन ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, या फिर आपको पता चल जाएगा मतलब ये लॉन्ग टर्म में चल, चलेगा कि नहीं, वो बटन आपको पता चल जाएगा। और Build Quality भी आप देख लीजिए, मतलब कि उसका अगर गाड़ी राइड कर रहे हैं तो कोई क्लिक साउंड आ रहा है कि नहीं, या फिर, अ, कोई दो प्लास्टिक घिसने की साउंड आ रहा है कि नहीं, तो ये थोड़ा सा माइन्यूटली, अ, ऑब्जर्व कीजिए।
और ऐसा भी हो सकता है कि कहीं पे आपको गैप मिले या फिर जो बटन Quality वो अच्छा नहीं है, तो फिर रेन में रेन का पानी अंदर जाके कुछ और प्रॉब्लम कर सकता है। देखिए, आप सभी ऐसा तो पूछेंगे ही कि बैटरी का आईबी रेटिंग क्या है या फिर मोटर का क्या है, लेकिन आप सभी को ये भी ध्यान में रखना है कि अगर कहीं से भी पानी अंदर चला जाता है तो लाइट का कुछ खराबी आ सकता है, क्योंकि बहुत सारी जगह में ऐसा वायरिंग रहता है, अगर उसमें भी पानी चला जाए तो भी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है।
हम्म।
तो आपको वो भी ध्यान में रखना है, मतलब कि Build Quality आपको अच्छे से देखना है। तो नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है ऑब्वियसली Test Ride. तो हाँ, ऑब्वियसली आप अगर कोई गाड़ी खरीदने जाएंगे तो Test Ride तो लेंगे ही लेंगे। तो आप देखिए Test Ride लेके कि आपको चलाने में कंफर्टेबल हो रहा है कि नहीं, सब कुछ अच्छा है कि नहीं। ऑब्वियसली उसमें Build Quality भी आप चेक कर लेंगे। तो हाँ, अगर आप लोग अपने यूज़ के लिए ले रहे हैं तो फिर ठीक है, खुद चला के देखिए, लेकिन अगर फैमिली यूज़ के लिए ले रहे हैं तो ऑब्वियसली एक पिलियन के साथ भी टेस्ट कीजिएगा, ताकि आपको ये भी पता चले कि पीछे का जो सस्पेंशन है वो कैसा है, या फिर जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो जब, अ, किसी बम के ऊपर से जाते हैं तो उसमें टच होता है कि नहीं, तो सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो Test Ride अच्छे से लीजिए एंड then decide कीजिए कि वो गाड़ी आपके लिए सही है या फिर आपके फैमिली के लिए सही है या नहीं।
तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में पूछते रहते हैं कि इस पर्टिकुलर गाड़ी की रेंज टेस्ट, टेस्ट कीजिए या फिर इस पर्टिकुलर गाड़ी की, आ, रिव्यू कीजिए, लेकिन हम कर नहीं पाते। इसका रीज़न ये है कि जो डीलर्स है या फिर जो कंपनीज है वो हमें गाड़ी नहीं देते हैं, आ, रिव्यू करने के लिए, क्योंकि हम बहुत ही छोटा यूट्यूबर है एंड आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अगर हमें सब्सक्राइब करेंगे तो हमारी फैमिली बड़ा होगा एंड जो कंपनीज है, डीलर्स है, वो हमें कंसिडर करेंगे अपना गाड़ी रिव्यू करने के लिए देने के लिए और या फिर रेंज टेस्ट करने के लिए देने के लिए। तो यही है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ साथ बेल आइकन भी दबाना मत भूलिएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है सर्विसिंग रिलेटेड। तो आपकी जो Electric vehicle है ऑब्वियसली वो रोड साइड किसी भी मैकेनिक से आप Service नहीं करा सकते। तो ऑब्वियसली Service सेंटर होना एंड आपकी नज़दीक होना ज़रूरी है। तो ऑब्वियसली आप जे किसी भी Dealer के पास जा रहे हैं तो उनके उनको पूछिए कि Service सेंटर कहाँ पे है। अगर वो आपकी नज़दीक है तो then it is well and good. अगर वो नज़दीक नहीं है तो ऑब्वियसली आपको आरएसए Service की ज़रूरत है। तो ये भी आप एक बार पूछ लीजिएगा कि आरएसए Service इस गाड़ी का है कि नहीं। तो आरएसए Service नज़दीक हो या ना हो, दोनों के केसेस में आपको चाहिए, क्योंकि आपकी गाड़ी ये तो बैटरी से चल रहा है, ये कभी बैटरी का कुछ इशू हो सकता है, मोटर का कुछ इशू इशू हो सकता है। तो at that time obviously same thing applies कि आप किसी रोड साइड मैकेनिक से आप ये ठीक कर नहीं करा सकते। तो इसके लिए आपको कोई एक गाड़ी चाहिए जो कि आपको वो गाड़ी टो करके लेके जाए। तो आरएसए Service बहुत सारी गाड़ियों में एक साल के लिए तो एटलीस्ट फ्री रहता ही है। तो आप Dealer से पूछ लीजिए कि R S S service free है कि नहीं, या फिर उसको एक्सटेंड कर सकते हैं कि नहीं। अगर एक साल के लिए भी रहता है तो आपको उस उसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं कि नहीं, वो भी आप पूछ लीजिए अपने Dealer से। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि बहुत सारे लोग शायद मिस कर जाते हैं। तो आप प्लीज़ ये ध्यान में रखिएगा, R S A is very important. और Service के मामले में और एक चीज़ है कि अगर Service सेंटर जो Dealer है उसके साथ अटैच्ड है तो Service सेंटर के अंदर जाके देखिए कि इंस्ट्रूमेंट्स ठीक ठाक है कि नहीं, लोग है कि नहीं कोई गाड़ी अटेंड करने के लिए, अगर कोई रैंप है कि नहीं, हाँ, अगर ये सब चीज़ देखिए, आप थोड़ा सा ऑब्जर्व कीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि Service का असली सीन क्या है।
रैंप है कि नहीं, तो किसी भी गाड़ी आप जब खरीदना जाते हैं तो वहाँ पे आपको पता ही चल जाता है कि रेंज क्या है, A R I certified range क्या है, लेकिन वो रियल लाइफ में आपको नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो आप Dealer से या फिर सेल्समैन से पूछिए कि रियल लाइफ रेंज कितना मिलता है यहाँ पे, या फिर आप किसी भी सोशल मीडिया में आप देखिए जाके कि जो ओनर्स है उनको रियल लाइफ रेंज कितना मिल रहा है। तो अगर आपके लिए ये सही है वो रेंज आपकी डेली यूज के लिए, तो ही आप उस गाड़ी को कंसिडर कीजिए।
यस, तो सभी गाड़ियों में बैटरी एंड मोटर की Warranty तो रहता ही है, एंड आपको ये पूछना भी है कि Warranty कितने दिनों के लिए है, कितने किलोमीटर के लिए है, सब कुछ आपको पूछना है। तो हमने बहुत सारे रिव्यू वीडियोस में ये क्वेश्चन तो मैंडेटरीली करते ही हैं, और एक क्वेश्चन हम रिव्यू वीडियोस में मैंडेटरीली करते हैं वो है कि एक्सटेंडेड Warranty है कि नहीं, एंड अगर है तो कितने सालों के लिए है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मोटर हो गया या बैटरी हो गया, ये बहुत ही एक्सपेंसिव है, स्पेशली बैटरी।
या
तो एक्सटेंडेड Warranty अगर रहते हैं तो ऑब्वियसली आप उसको लेने के लिए कंसिडर कीजिए, क्योंकि ऑब्वियसली मतलब तीन साल के लिए अगर Warranty है तो वो अगर पाँच साल हो जाता है तो पाँच साल में अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो पूरा रिफ्रेश रिप्लेस करके देंगे कंपनी वाले। तो ऑब्वियसली एक्सटेंडेड Warranty लेना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग लीजिए extended warranty, that is our suggestion actually.
Yes.
And हमने ओला की जो एक्सटेंडेड Warranty है वो लिए थे, तो आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो एक्सटेंडेड Warranty लेना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट.
तो नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है Battery Chemistry. सो ऑब्वियसली आप जब शोरूम में जाएंगे तो ये भी आप पूछ लीजिएगा कि उसका मतलब उस गाड़ी का जो बैटरी है उसका Battery Chemistry क्या है, वो एलएफपी बैटरी है या फिर एनएमसी बैटरी है। ऑब्वियसली एलएफपी होता है तो उसको ही ज़्यादा प्रेफर कीजिएगा, क्योंकि एलएफपी बैटरी में जो बैटरी साइकिल होता है वो ज़्यादा होता है एंड आग लगने की चांसेस भी थोड़ा सा तो कम ही होता है। सो नेक्स्ट जो पॉइंट आपको ध्यान में रखना है वो है Braking System. तो कॉम्बी Braking System है कि नहीं वो तो आपको देखना ही है किसी भी गाड़ी में। उसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान में रखना है कि उस गाड़ी में ड्रम ब्रेक है या डिस्क ब्रेक है। ऑब्वियसली डिस्क ब्रेक इज ज़्यादा प्रेफरेबल, क्योंकि इंडियन ट्रैफिक जो है वहाँ पे आपका कोई भरोसा नहीं है, मतलब किसी भी गाड़ी किसी भी तरह से आके किसी भी साइड से आके आपको ठोक सकता है। तो उस टाइम पे आपको ब्रेक जल्दी करना है, तो उस टाइम पे आपको डिस्क ब्रेक ज़्यादा हेल्प करेगा रादर देन ड्रम ब्रेक। तो ऑल इन ऑल हम लोग ये बताना चाहते हैं कि आप लोग जब गाड़ी खरीदने जाएंगे तो आप लोग ये सब पॉइंट्स तो ऑब्वियसली देखेंगे ही, बट कुछ लोगों के लिए जो स्मार्ट फीचर्स है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है तो ऑब्वियसली आप वो भी देखिए, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि in the long run smart feature के कंपैरिजन में ये सब चीज़ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि डेली कम्यूट के लिए आपको ये सभी ज़्यादा चाहिए होगा।
हम्म।
ऑब्वियसली स्मार्ट फीचर्स में आपको अगर गूगल मैप मिल जाता है या फिर मैप का फैसिलिटी मिल जाता है वो बहुत ही हेल्पफुल है। उसके सिवा जो अदर फीचर्स है वो उतना खास यूज नहीं होता है। तो ये वीडियो अभी यही तक। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा।
और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, शेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि दूसरे लोगों को भी हेल्प हो जाए, उनको भी पता चले कि कोई गाड़ी खरीदने के टाइम क्या-क्या क्वेश्चंस Dealer से पूछना चाहिए या फिर कौन-कौन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए।
या तो अभी चलिए, बाय बाय।
तो अभी चलिए, बाय बाय।